हेई गाई स्वागत है आप सभी का हमारे यूटीब चैनल जेवल प्राइम पर तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जस्टिस लीग एवेंजर्स कॉमिक्स का हिंदी एक्स्प्लेनेशन ये कॉमिक सीरीज मार्वेल और डीसी दोनों ने ही साथ मिलकर बनाई थी और इस सीरीज में हमें कई सारी ओसम चीज़ें देखने को मिलेंगी जैसे कि थौर और सुपरमैन की ओसम फाइट, बैटमैन और कैटन अमेरिका का अमेजिंग कोलाइबरेशन इसके अलावा सुपरमैन का मिले को उठाना, डार्क साइड का इंफिंटी गॉंटन पहनना और वगयरा वगयरा इसलिए अगर आप इस कॉमिक का फुल मज़ा लेना चाहते हैं तो इस कॉमिक सीरीज में बने रहिएगा हमारे साथ तो हमारी कहानी की शुरुवात होती है पुले मैचस नाम के एक प्लैनेट से ये प्लैनेट अपने युद्ध कोशल और कॉमबैट स्किल्स के लिए जाना जाता था और यहां रहने वाले जादा तर लोग वारियर्स थे लेकिन आज ये सारे के सारे लोग सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं हर तरह बस जहसने और खुश्यों का ही मौहल था पर तभी पूरे प्लैनेट का रंग लाल होने लगता है और वहाँ पर एक बड़ी सी परचाई आ जाती है जो पूरे प्लैनेट को घेर लेती है वो परचाई उस प्लैनेट पर मौझूद सभी लोगों के दिमाग में गुसकर उनसे एक ही सवाल पूँच रही होती है कि आखिर वो क्या है? कौन सा रहस है वो? क्या है वो सत्य? दरशल ये परचाई अपने किसी सवाल का जवाब डूढ रही होती है लेकिन उस परचाई को यहाँ पर अपने सवाल का जवाब नहीं मिलता और इसलिए वो इस पूरे प्लैनेट को यहाँ तक कि उस पूरे युनिवर्स को ही तबाह कर देता है अब हम देखते हैं किसी दूसरे प्लैनेट को जो कि DC के मेन युनिवर्स यानि कि प्राइम अर्थ का एक अल्टरनेट वर्जन होता है और यहाँ पर जितने भी सुपर हीरोज थे वो सारे के सारे इविल होते हैं वो बेल्दिंग्स और सहरों को तबाह करके अपना इंटर्टेन्मेंट किया करते थे और इस टाइम भी वो सारे सुपर हीरोज यही कर रहे होते हैं लेकिन यहाँ पर भी वो परचाई आ जाती है और सबके दिमाग में घुसकर वही सवाल दोराती है कि आखिर वो क्या है? कौन सरह से है वो? क्या है वो सत्य? पर इस यूनिवर्स में भी किसी के पास उसके सवालों का जवाब नहीं था इसलिए वो इस पूरे यूनिवर्स को तबहा कर देता है और निकल पड़ता है किसी दूसरे यूनिवर्स की तलाश में अब हम आते हैं Marvel Universe में और देखते हैं Grand Master को जो की पूरे Cosmos के सबसे प्राचीन जीवों में से एक है और इसके पास बहुत सारी powers है इसका सस्ता वर्जन आपने Thor Ragnarok में भी देखा होगा Grand Master को बड़े बड़े गेम्स खेलने में बहुत ही जादा मज़ा आता था उसने अर्बो साल पहले अपने एक भाई से कोई शर्त लगाई थी और आज उसका आउट कम आने वाला था Grand Master उसी चीज़ को देख रहा होता है पर तभी वहाँ पर वही परचाई आ जाती है और Grand Master को नीचे गिरा देती है Grand Master समझ जाता है कि ये परचाई बहुत ही जादा खतरनाक है और ये पूरे युनिवर्स को खत्म कर सकती है Grand Master उस परचाई से कहता है कि मैं तुम्हे अपना युनिवर्स तबाह करने नहीं दूँगा मेरे सामने आओ और मुझे बताओ कि आखिर तुम्हें क्या चाहिए Grand Master की बात सुनकर वो परचाई अपने Human Form में आ जाता है वो बताता है कि मेरा नाम है क्रोना और मैं किसी परमसत्य की तलाश कर रहा हूँ और ये सत्य जानने से मुझे कोई भी नहीं रोक सकता एक महीने बात अब हम देखते हैं अपनी Justice League की टीम को जो कि Terminus नाम के एक बहुत ही पौरफुल विलेन का सामना कर रही होती है दर असल ये विलेन Marvel Universe से आया होता है ये विलेन इतना जादा पौरफुल था कि Superman, Wonder Woman, Green Lantern, Flash, Aquaman, Martian Manhunter, Plastic Man और Batman ये सारे के सारे मिलकर भी उस विलेन का सामना नहीं कर पा रहे थे Terminus के पास एक जादूई चड़ी थी जिससे कि वो Justice League पर भारी पढ़ रहा होता है Batman ये सारा नजारा काफी देर से देख रहा होता है और फिर वो एक plan मनाता है सारे सुपर हीरोज अलग-अलग डायरेक्शन में जाते हैं और Plastic Man टर्मिनस के पूरे मूँ को ढग देता है इन सब चीजों से टर्मिनस को लगता है कि ये सारे सुपर ही उसकी जादूई चड़ी चुराना चाहते है और इसी वज़े से वो खुद पर ही हमला कर देता है और वही पर मारा जाता है बैटमैन का plan successful हो जाता है पर तभी हम देखते हैं कि आस्मान में एक नीले कलर की रोशनी दिखाई देती है टर्मिनस की बॉडी वहां से गायब होने लगती है हम देखते हैं कि वहां पर hell jordan होता है जो कि एक टाइम पर green lantern हुआ करता था लेकिन अब वो बहुत ही जादा powerful हो चुका है और उसे अब जाना जाता है स्पेक्टर के नाम से स्पेक्टर टर्मिनस की बॉडी को वहां से टेलिपोर्ट कर देता है अब हम देखते हैं Avengers को जो कि Starfish नाम के एलियन का सामना कर रहे होते हैं और ये एलियन आया है DC Universe से इसे आपने Suicide Squad मुवी में भी देखा होगा ये एलियन अपने अंदर से छोटे छोटे जीवों को निकालता है जो कि लोगों के चेहरे से अटाइच हो जाते हैं और फिर वो लोग Starfish के गुलाम बन जाते हैं Avengers के कई सारे Members जैसे कि She-Hulk, Quicksilver और बहुत सारे लोग इस Starfish के कंट्रोल में आ चुके थे देखते ही देखते थौर भी Starfish के कंट्रोल में आ जाता है और बिना थोर के Avengers की टीम काफी जादा कमजोर पर जाती है तब Wanda यानि की Scarlet फिच ये फैंसला करती है कि वो Starfish से पहले कनेक्ट हो जाएगी और फिर बाद में अपने Chaos Magic का यूज़ करके उसे ही कंट्रोल कर लेगी पर ये काम इतना असान नहीं था लेकिन फिर भी Wanda इसके लिए तयार थी वो Starfish के कंट्रोल में आ जाती है और अपने Chaos Magic का यूज़ करती है और काफी मसकत के बाद वो फाइनली Starfish को कंट्रोल कर लेती है और अर्थ से बाहर भेज देती है Starfish के जाते ही उसके छोटे जीव जमीन पर गिर जाते है और जितने भी Avengers Starfish के कंट्रोल में थे वो आजाद हो जाते है जब Wanda ने Starfish को कंट्रोल किया था तब उसे ये पता चल गया था कि ये जीव इस यूनिवर्स का नहीं है बलकि किसी दूसरे यूनिवर्स का है अब सारे Avengers ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये सब चल क्या रहा है उदर Justice League को भी पता चल चुका था कि ये Terminus उनके यूनिवर्स का नहीं है इसलिए वो Flash को उस यूनिवर्स यानिकी Marvel Universe में भेजते हैं ताकि वो पता लगा सके कि आखिर माजरा क्या है Flash अब आ चुका था Marvel Universe में और उसे ये दुनिया काफी जादा अजीव लग रही होती है तभी Flash देखता है कि कुछ लोगों की भीड एक mutant को मारने की कोशिश कर रही होती है और वो mutant उनसे बचने के लिए भाग रहा होता है दरसल Marvel Universe में जिपने भी humans होते हैं वो mutant से काफी जादा नफरत किया करते थे और उन्हें जिंदा ही जला देते थे वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि mutants इंसानों से अलग होते हैं फ्लैस लोगों की भीड को रोकने की कोशिश करता है वो कहता है कि अगर इसने कोई crime किया है तो हम इसे पुलिस के हवाले कर देंगे लेकिन लोगों की भीड और भी जादा भड़क जाती है उन्हें लगता है कि फ्लैस भी एक mutant है और इसलिए वो सारे लोग अफ फ्लैस को भी माणने की कोशिश करते है फ्लैस अपनी सुपर स्पीड से वहाँ से भागने की कोशिश करता है लेकिन वो वही पर गिर जाता है उसे पता चलता है कि इस universe में speed force नहीं है और बिना speed force के उसकी powers यहाँ पर काम नहीं करेंगी वो mutant तो वहाँ से भाग जाता है लेकिन अब बिना अपनी powers के flash कुछ भी नहीं कर सकता था इसलिए लोगों की भीड उसे बहुत मारती है अब हम लोग देखते हैं justice league के watch tower को जहाँ पर पूरी justice league यह पता लगाने की कोशिश कर रही होती है कि आखिर माजरा चल के आ रहा है तभी वो लोग देखते हैं कि वहाँ पर flash आ चुका था लेकिन उसकी हालत बहुत ही बेकार थी flash justice league को पूरी बात बताता है तभी Martian Manhunter सबसे कहता है कि कोई हमें देख रहा है तभी पूरी justice league देखती है कि वहाँ पर है watcher watcher Marvel Universe के सबसे प्राचीन और powerful जीवों में से एक है लेकिन वो सिर्फ चीजों को देखता है और किसी भी event में कोई छेरखानी नहीं करता है Martian Manhunter अपनी psychic power से watcher से बात करने की कोशिश करता है लेकिन watcher कुछ भी नहीं बोलता Aquaman गुसे में कहता है कि बस बहुत हुआ अगर ये बुड़ा कुछ नहीं बोला तो हमें इसका screw ठीक करना ही पड़ेगा पर तभी वहाँ पर entry होती है grandmaster की वो justice league से कहता है कि watcher की चिंता मत करो वो कुछ भी नहीं करेगा वो सिर्फ चीजों को observe करता है grandmaster को देखते ही green lantern उसे कैद कर देता है superman grandmaster से पूछता है कि आखिर तुम कौन हो और हमारे universe में क्या कर रहे हो grandmaster बताता है कि मेरा नाम है grandmaster और मैं यहाँ पर तुम्हारे universe को बचाने के लिए आया हूँ मैं तुम्हें कोई बहुत ही important चीज़ बताने वाला हूँ superman martian man hunter से पूछता है कि क्या ये सच कह रहा है तब martian man hunter कहता है कि मुझे माफ करना मैं इसके दिमाग में नहीं जहांक पा रहा हूँ तब wonder woman कहती है कि कोई बात नहीं मेरी last of truth से कोई नहीं बत सकता grandmaster इस चीज़ के लिए मान जाता है वो कहता है कि अब तुम लोग मान गय होगे कि मैं सच बोल रहा हूँ मैं यहाँ पर तुम्हें एक बहुत ही बड़े खत्रे की जेतावनी देने आ हूँ और मेरी बातों को बिल्कुल भी हलके में मत लेना grandmaster बताता है कि कोई हम दोनों के universe के बीच के barrier को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है और अगर ऐसा हुआ तो हम दोनों के universe तबाह हो जाएंगे लेकिन एक तरीका है जिससे हम इस खत्रे को टाल सकते हैं तब grandmaster justice league को 12 items दिकाता है ये बारहों चीज़ें बहुत ही जादा powerful होती हैं जिनमें से 6 चीज़ें marvel universe की और 6 चीज़ें DC universe की थी grandmaster कहता है कि अगर हमने इने अकठा नहीं किया तो अर्बों लोग मारे जाएंगे इन बारहों चीज़ों में हम लोग देखते हैं infinity stones, eternity book, green lantern की power battery, spear of destiny, medusa mars, the bell will and jar, orb of raw और इन सब के अलाओ और भी कई सारी चीज़ें जो कुल मिलाकर 12 items थे grandmaster बताता है कि ये बारहों के 12 artifacts बहुत ही जारा powerful है और अगर हमने इने इकठा कर लिया तो हम आने वाले खत्रे को पूरी तरीके से रोंक देंगे grandmaster बारहों artifacts के location justice league के हर member के mind में place कर देता है grandmaster justice league से कहता है कि इन items को जल्द से जल्द इकठा कर लो इससे पहले कि तुमारी opposite team उन्हें हासिल कर ले इतना कहकर grandmaster बहां से टेलिपोर्ट हो जाता है justice league के सारे members ये सोच रहे होते हैं कि आखिर grandmaster की बात पर भरोसा किया जाया या नहीं तब wonder woman कहती है कि उसने जितना भी कहा है वो सच कहा है इसलिए अपने universe को बचाने के लिए हमें उन artifacts को ढूरना ही होगा justice league के सारे members इस बात पर agree करते हैं slash कहता है कि मैं उस universe में नहीं जा सकता क्योंकि मेरी powers वहाँ पर काम नहीं करती है वहाँ पर speed force नहीं है इसलिए वो अपनी जगा पर atom को वहाँ पर जाने के लिए कहता है justice league अब उस universe में जाने के लिए तयार हो चुकी थी slash कहता है कि मैं बहले ही वहाँ पर ना जा सकूँ पर मैं तुम्हें वहाँ पर जरूर टेलिपोर्ट कर सकता हूँ पर इतना कहकर वो उन सभी लोगों को marvel universe में टेलिपोर्ट कर देता है दूसरी तरफ हम लोग देखते हैं Avengers मेंशन को जहाँ पर सारे Avengers मिलकर सब चीजों की परताल कर रहे होते हैं यहाँ पर टोनी स्टार के एक ऐसी machine मनाता है जिससे कि अगर कोई दूसरे universe का जीव इस universe में आएगा तो Avengers को इसका पता चल जाएगा Iron Man इतना कही ही रहा होता है कि तब ही उसकी machine बीप करने लगती है Iron Man कहता है कि हम जिस किसी की भी तलाश कर रहे है वो यहाँ आ चुका है और तब हम लोग देखते हैं Justice League को जो कि Marvel Universe में इंटर कर चुकी थी वो सारे लोग यह decide करते हैं कि वो लोग groups में divide हो जाएंगे और इस पूरी अर्थ को observe करेंगे बैटमेन कहता है कि हम लोग सिर्फ चीजों को observe करेंगे हमें उनमें involved नहीं होना है और अब यह सारे के सारे लोग निकल पड़ते हैं अर्थ को observe करने के लिए Green Lantern और Aquaman ये दोनों Dr. Doom के सहर लैटवेरिया पहुँचते हैं Green Lantern अपनी power से खुद को और Aquaman को invisible कर लेता है और फिर वो लोग देखते हैं कि उस सहर के लोग Dr. Doom की जैजे कार कर रहे होते हैं लेकिन मौद के डर से Wonder Woman और Martian Man Hunter पहुँचते हैं गेनोशा नाम की एक जगा पर जहाँ पर वो दोनों देखते हैं कि यहाँ पर किसी ने कर दिया होता है अब यह सारे के सारे लोग एक जगा इकठा होते हैं सुपरमेन कहता है कि मुझे यह अर्थ बिल्कुल भी पसंद नहीं आई यहाँ हर तरफ chaos है वो कहता है कि क्या इस अर्थ के heroes को उनके लोगों की चिंता नहीं है, सुपरमेन कहता है कि मुझे इस प्लैनेट के लोगों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है इसलिए हमें अपना काम जल्दी से खत्म करके यहां से चलना चाहिए इसलिए अब यह सारे के सारे लोग उस आर्टिफैक्ट को कलेक्ट करने के लिए निकल पड़ते हैं तबी इन लोगों के सामने बहुत बड़े-बड़े मॉंस्टर्स आ जाते हैं जो की उस आर्टिफैक्ट की रक्षा कर रहे होते हैं लेकिन Justice League की टीम उन्हें बड़े ही आराम से हरा देती है और एक आर्टिफैक्ट कलेक्ट कर लेती है Martian Manhunter बताता है कि यह बहुत ही powerful weapon है इससे पूरा universe तक तबाह हो सकता है पर तभी उस आर्टिफैक्ट पर एक arrow आकर लगती है और वो लोग देखते हैं कि उनके सामने है Avengers तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि सीरीज का पहला एपिसोड आपको पसंद आया होगा यह एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताना और अगले एपिसोड तुरंत देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर सेट कर दे मैं जल्द ही मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तिल देन गुडबाई एंड टेक केर